हालो फ्रेंड्स गुजरात टेक्नोलोजिकल उनिवर्सिटी नी अंदर सिमेस्टर बे अने त्राण इनि अंदर अभ्यास करता डिप्लोमा एंजिनिरिंग ना विद्यार थियोंने एक सब्जेक्ट ओफरताई छे जेनू नाम छे एंजिनिरिंग मट्रियों आज सब्जेक्ट ना कोर्ट छे 430020 अने आज सब्जेक्ट ना दो मोस्ट आइमपी क्वेस्टन इनना बीजा भाग मां आप सवनु स्वागत छे आज सब्जेक्ट जे छे ए ओटो मोबाईल, मेकेट्रोनिक्स, मेकेनिकल अने फेब्रिक रेशिन टेक्नोलोजियां विद्यार चेप्टर नंबर 4, 5 अने 6 एना दो मोस्ट आइमपी क्वेस्टन चेप्टर वाइस आपने डिसकस करवा ना चे पेला पाग नियंदर पेला त्रहन चेप्टर लेजेला आता वाग बीजा पाग नियंदर बाकी ना जे त्रहन चेप्टर छे चेनू वेटेज चाओद वत्त चेप्टर नंबर 4 जे नू टाइटल चे नो अने आटेज चेप्टर माथी लगभग बार मार्क्स ना क्वेस्टन पुछाई सके चे चारती पांच प्वेस्टन होई सके चे चे माँ टोटल पाँच टोपिक सिलेबस न यंदर चे 4.1 तो 4.5 तो पाँच टोपिक जे आपन चे एए 14 क्वेस्टन निकरे चे चे चाओध क्वेस्टन चे एमा 34 के 5 क्वेस्टन एक्जाम निंदर पुछाई सके चे तो क्वेस्टन काया काया चे जोईए क्वेस्टन नमर वान डिफ्रेंशिट बिट्वीन मेटल एंड नोन मेटल्स धातू अने बिन धातू अथ्वा और धातू वच्चे नो तफावत लखो स्टेट दर नेम ओफ एनी एट नोन मेटलिक मेटल्स विचार इन जनरल यूज एले विट्वी ते पुछाई के सामानेदी ते उक्योग मालेवाती कोईपण आठ बिन धातू सामगरीनू नाम जाणाओ तो जो पेलो क्वेश्चन बिजो क्वेश्चन अने केटले करीता स्वर्काचे क्या माले धातू अना धातू नो तफावत छे आनी इंदर धातू ना लिस्ट छे एनू नाम जे अथ्वा हाग क्वेश्चन ने विट्वा पुछाई give the classification of non-metallic material non-metallic धात्तु जे छे यह यह समगरी छे यह एनू वर्गी करण करो तो एक विट्थे पुछाई अत्वा question number 3 classify polymers and give their applications polymers नू वर्गी करण करो यह तेनो उप्योग जानाव यह कार्यकरम नी आवय पाण उप्योग आऊ से typing mistake चे अत्वा आग क्वेश्चन ने विर्ट पुचाए state the application of thermosetting plastic और thermoplastic ये विर्ट पुचाए अत्वा विर्ट पुचाए state engineering application of non-metallic metals बिन धात्वो नो उप्योग जाणाओ क्वेश्चन नुबर 4 गिव रिजन्स वाइ प्लास्टिक्स आर अ सिनोनिमस मेट्रियल इस्टेड उफ मेटल्स जो आत्रोक ट्विस्ट करी ने पुचाए लोँचे दात्वो ने बदे बदले प्लास्टिक समनर्ती समगरें चै तेना कराणा वापो अत्वा प्लास्टिक न उप्योग दात्वो ने बदले सा माटे थाई चै तेनो आंसर तमेला किशको जो प्लास्टिक सा माटे उप्योग करिये चै You know all the reasons state to use or properties of with various materials निचे जे अन्या मट्रियाल ना नामा पेला चे एना बे उप्योगो अत्वा एना गुणधर्मो लखो आमा थी एक पुछावानी संपावना चे PVC, polyethylene, polypropylene, teflon, polystyrene, phenol formaldehyde and acrylonitrile epoxy resin अटला ओप्शन जे चे एना बद्दा ना गुणधर्मो एना उप्योगो जन्रली आ टाइपना जे मट्रियाल होई एना उप्योगो बद्दा ना लगबग सिमिलर होई काईट नेका एक साम्यताव होई सके चे यले बेतरण ना उप्योगो तो मियाद राखीलो पजी गमे तो पुछाई एह लखी नाखो तो एह चाले यले कहीं पर ना वड़त हुए तो एह स्ट्रेजी ना उप्योग करवानों पाच क्वेशन यहां दर्सावेला छे एनी अंदर थी एक थी बे क्वेशन चिटीवनी एक्जम मां सो टाका पुछाशे 100% कोई रिते ट्विस्ट करी ना पुछाई सके तो तमार ध्यान राखवानों के यह तमनी जे आपेला छे एमाँ थी चे question number 6 write short note on composite materials यलेके composite material उपर टोगनों लखो अथ्वा आज क्वेशन ने वीटे पुछाई define composite materials composite material ने व्याख्या आपो अथ्वा आज क्वेश्ट ने वीटे पुछाई classify composite materials state the characteristics of it composite material नो वर्गी कराण करो तेना लक्सोन लखो तो जो आए एकज question तमें तेयार करो तो त्रण माथी कोई पुछाई आपने ज्यावले छे एरी ते जेनों solution जे चे question number 7 what are the ceramic materials ceramic समगरी सूँचे give the classification of classification of ceramic materials with their common characteristic features एलन उपयोगो ने वर की कराण आया तमरे अथ्वा आज question के वीटे पुछाई और नी आवे आसातमा question आजमा question what is refractory material state its basic properties refractory समगरी सूँचे तेना मुलबूद गून तरमुचाई अथ्वाइवर ते पुछाई list the causes of failure of refractories refractory समगरी नी स्निश्पाताना कराणों नी सूची बनाओ question number 9 name any four insulating material कोई पोन चार insulating समगरी नाम आपो write short knot on rubber rubber पर टुपनाद लखो अथ्वाइवर ते पुछाई state the industrial use of rubber materials rubber नुजे समगरी चे एनुजे material चे एना अउध्योगी को उप्योगों लखो अथो समगरी चे अपना वाची नहोई तो पन एनुआ आंसर जे चे लखी चे तो आज दस question आपेला चे एमा थी बेथी त्रोन question पेपर नींदर सो टका हसाई now question number 10 write short note on abrasive materials adhesive materials adhesive material पर टुकी नुद लखो अथ्वाइव तो पुचाई list the merits and demerits of adhesive material adhesive material ना गुण धर्मो एनी खामियो और फाइदाओ अथ्वाइन उप्योगों लखो एक याँ उप्योग महावे चे एक adhesive material उपनू टोपिक तियार करी लो मेरिट्स, demerits अने एना characteristics एना लक्षा एनो वास्तवी कुप्यों क्या थाई चे question number 14 list the factors to be considered while selecting engineering materials आचे सामन्य question चे अधरे घणाबदा समझेक्न अंदर question आवे चे engineering material नी पसंगी करती वक्ति ध्यानमा लेवाने परीब़ो कया कया हो चे चे question number 12 state engineering applications of following engineering मा अनो उप्योग जानावो polyvinyl chloride firebricks, thermocole अने mica अत्वा मिका चन्डली मािका क्योई चे सनमािका फुरमािका अबदा चे एना engineering उप्योगो question number 13 classify the following in abrasive and insulative materials abrasive अने अवाहक सामगरी नू वर्गी करोन करो diamond, glass wool, aluminum oxide, mica तो आत्वाने 13 questions अने चाउध मोग question चलो question define abrasives and classify them abrasive नी व्याक्या आपो अने तेनू वर्ण की करोन करो तो आचाउध question जेचे ये अपने तेयर करी ले सो एटले बारे बार marks secured कही सकाई एले एक question नो एक mark एउँ आपने अंदाजीत लाईश रखिए question number five sorry chapter number five electrolysis, oils, paints, weariness and powder material आज पाँच मूँ चेप्टर जेचे इन यंदर पाँच टोपिक अभियस करवान आवे छे आपाँच टोपिक माँथी चाउध मार्क्स नू exam न यंदर पूछावानी संभवना छे अने चाउध मार्क जेचे इन आमाटे लगबुक 5-6 question पेपर नी अंदर असे तो 5-6 question कया कया हासे इन आप 12 question अत्यार आपड़े जोईशू आप 12 question जेए याँ पेला छे इमाँ थी 5-6 question जेचे ए पेपर नी अंदर पूछा से question number one list the surface coating methods सपाटी कोटिंग पदथियो नी सुची बनावो अत्वा आज क्वेश्यन इवी ते पूछाए वाई surface coating is done list the surface coating methods and explain anyone सपाटी पर कोटिंग शामाटे करवामा आवे छे तेनी पदथियो दरसाओ और कोई पन एक समझाओ वाईट Faraday's law of electrolysis Faraday ना विद्यूत विच्चेदन नियमो लखो explain surface coating through electrolysis setup विद्यूत विच्चेदन पिश्यदन विशलेसन द्वारा सपाटी ना कोटिंग ने समझाओ state industrial applications of electrolysis electrolysis ना अप्योगो जणाओ जो आजे जने question number two, three, four आ त्राने question यंदर answer चेने कणिबदी रिते साम्यता वाड़ा हासे electrolysis एक ये प्रोसेस चेत्यार करीदो पच्छी गम्यते पुछाई आपणने जे electrolysis विश्यावड़े चे बदू लखी देवाद इनो basic principles सूचे एक क्यां उप्योग मा आवे चे एना benefits सूचे एनी ए प्रोसेस सूचे एन इन इन्दर लखवाड़ question number five state the properties of oil तेलना गुण धर्मो लखो अधवा एज question एवी ते पुछाए applications of lubricating oil एले के lubricating तेलना उप्योगो जणावो अधवा explain cloud point and power point for lubricating oil lubricating oil माटे cloud point आना power point सूचे ते समझावो एले property गणों इन इन्दर आविग्यू state the applications of coolant and cutting fluid in mechanical engineering mechanical engineering माँ शितक और कटिंग प्रवा इनी application जाणावो एले oil VC नो टोपिक तियार करो तो एनी इन्दर थी आ चार रिते question पुछाई शाके चे आपने oil VC नी जे content आर करलू छे एमाथी जेरी ते question पुछाई होई ए प्रमाने फेरफार करी अने answer जेचे ए लगवानो रेसे question number 6 sorry अहीं 6 आवसे 7 नी आवे state designation method of oil as per borough of Indian standard B.I.S. मुझे तेलनू designation समझाव एलेके oil जे चे तेल चे lubricating oil एनू designation समझे लगवानो चे write short note on paints and varnish varnish and paint reset हो किनों लखो state the itching reagents for following materials and alloys एलेके जिनी जेनी धातू आपेली चे अत्वा alloys आपेला चे इना माटेना itching reagent ना नाम लगवाना चे cast iron, aluminum in its alloy and perlite बाकिनी बदी जातू हो माटे पॉन चे तमें याद राकिश को जो write short note on powder metallurgy powder metallurgy पर टुक नोंद लखो हवे जो आ question केटली बदी रीत्या पुछाई सके जह एक powder metallurgy topic तेयाद में आपने तेयर करी दे तो एनी अंदर थी केटला बदा question पुछाई सके छी जो ही आपड़ state applications and limitations of powder metallurgy process powder metallurgy प्रक्रियान उप्योगो ने मरियदाओ जणाओ state the powder manufacturing process explain anyone powder उत्पादन ने प्रक्रियाओ जणाओ एक कोई एक समझाओ अथ्वा वी ते पुछाए draw flow chart of powder metallurgy process and state the uses of powder metallurgy अथ्वा explain with figure compacting process of powder powder नी compacting प्रक्रिया समझाओ एक दस्मों question जेशे मत्र पाउडर metallurgy नो topic त्यार करीदो तो एक question पांच निते पुछाई छे पांच मासी कोई पांच निते पुछाई तो एनों आंसर जेशे आपने topic समझाला छे तो एना प्रमाण एनों आंसर जेशे ए लगवान तो आप पेज उपर जेला question छे एमाँ थी बेथी त्रण question चेटी ना question पेपनी अंदर सोटा काहसे कदाच ट्विस्ट करीने कुछाई वोई तो ए तमने ध्यान राखीन question number 11 explain dielectric, premillability and hysteresis question number 12 give the reasons for erosion, corrosion and pitting corrosion in metal धात्यों माँ धुवान, काट अने पिटिंग काट नों कारणापो अथवाज question ए विर्थे पुछाई differentiate between erosion and pitting corrosion धुवान अने pitting corrosion वचे नों तरफावत लखो state types of corrosion in steel with reasons and explain pitting corrosion कारणों साथे steel माँ काट ना प्रकारों अने pitting न समझाओ तो आ थेगो question number 12 chapter number 5 हवे छेल्लू chapter जुवानूँचे छट्टू chapter जेनू टाइटल छे green materials मित्रो आ चेप्टर जुना syllabus मा नोतु एले कदाज आ चेप्टर ना एकपण question जुना paper मा हसे नहीं तो अवे एनियंद थी लगभग छो मार्क्स ना question पुछाई सकते छे त्रोन टोपीक छे तो आ त्रोन टोपीक मा थी चार question जेचे ए बार निकड़े छे ए चार question तेयर करी नाखो एडला आना चार चार मार्क्स जेचे ए अपणा माटे question number one explain in brief about green material its advantages and limitations green सामगरी सुँ चेना विसे समझावो तेना फैदावो अने मर्यादावो लखो state about sustainable and renewable material used in industry उस द्योग मा वपराती टकावो अने नविनीकर अन सामगरी विसे जानावो explain the materials used in electrical vehicle, solar panel and battery electrical vehicle, solar panel अने बेटरी मा वपराती सामगरी जेचे एनो लिस्ट बनावो अने चलो question automotive sector अत्व mechanical sector मा advanced materials जी used थाई जे explain the need of advanced materials used in these sectors तो मित्रों आमाथी कोईपण question पुछाए कोईपण question blank छोडवानो आ सब्जेक्ट जेचे purely theoretical छे कोई example पुछावानो नथी तो जेटलू practical knowledge होई एपण तमें मला खिश्यको छो इना content इना विसे जेकाई idea होई ए तमें question इंदर लखी देवाना छे एक पण question blank छोडवानो नथी that is for all syllabus एले के 3321802 सब्जेक्ट जेचे इन दर आ question विद्यार्थियो तयार करवाना छे चेना पहला चार question जेचे ए दो मोस्ट आइमपी question छे चार question जेचे इमाथी बे question पेपर मां सोय सोटा कहाँ से आ साना माटे जे चुना सेले बसना विद्यार्थियो माटे जे नवा सेले बसना विद्यार्थियो आ question तयार करवाना ना थी तो मित्रो आ सब्जेक्ट ने अंदर अपने बद्दाने खूब सारा मार्ग सावे इंजिनेरिंग सारा मार्ग साथे पूरूत है एवी तमने बद्दाने खूब सुबेच चाओ और यह जे बोक्सिस आपे लाचे एव बोक्सिस ने अंदर तमने जे जरूरियात लागे जी योगिय लागे ए वीडियो नो अभ्यास करी अने तेमें वदार्या महीती में भी शको छो तमारू केरियर जेचे ए वदार्या सारू बड़ा भी शको छो थेंक्स फर वचिंग, केप वचे